केंद्र सरकार का कोचिंग क्लासेस को विनीत करने का कदम सराहनीय है और ऐसा होना भी चाहिए, लेकिन इसके लिए एक तरफा दिशाहीन दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। वे शिक्षा प्रणाली को पंगु बना देंगे, यह मत एसोसिएशन ऑफ कोचिंग इंस्टीट्यूट के अध्यक्ष रजनीकांत बोंद्रे ने शुक्रवार को आयोजित पत्र परिषद में व्यक्त किया। बोंद्रे ने कहा कि केंद्र सरकार ने जो दिशा निर्देश जारी किए हैं, उनमें कोचिंग क्लासेस के साथ विलन जैसा बर्ताव किया गया है। विद्यार्थियों की आत्महत्याओं के लिए कोचिंग क्लासेस को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। आत्महत्या के मामले केवल कोटा शहर में ही हो रहे हैं। इसके कारणों के तह तक जाने के बजाय पूरे देश भर की कोचिंग क्लासेस पर अंकुश कसना ठीक नहीं। दिशा निर्देश पूरी तरह बड़ी क्लासेस के पक्ष में है, जबकि छोटी एवं मध्यम क्लासेस के लिए इनका पालन करना असंभव है। एसीआई के सचिव डॉक्टर विराम मिटकरी ने कहा कि दिशा निर्देशों में कहा गया है कि एक दिन में पाँच घंटे से ज़्यादा आप कोचिंग नहीं दे सकते। 16 साल के कम उम्र के बच्चों को कोचिंग नहीं दे सकते। 50 से कम विद्यार्थियों को कोचिंग नहीं दे सकते। कोचिंग के साथ ही सांस्कृतिक गतिविधियां, विद्यार्थियों के समग्र विकास, काउंसलिंग, साइकोलॉजिस्ट की सुविधा, कोर्स के अलावा अन्य जानकारी आदि जैसी सुविधाएं इतने कम समय में ये सब कुछ कर पाना संभव नहीं है। ऐसा करते भी है तो इससे खर्च बढ़ेगा, उसका असर अभिभावकों पर होगा।
सरकार का ये जो गाइडलाइंस है, इससे कानून बनेगा। कानून के अंदर बहुत सारे स्ट्रिंजेंट प्रोविजंस है। हम लोग केवल कोचिंग ले रहे हैं। उन्होंने पहला बोला है कि भाई एक बच्चे को वन स्क्वायर मीटर जगह चाहिए। वन स्क्वायर मीटर में लगभग लगभग एक ten point seven four square feet हो रही है। अब इतनी बड़ी जगह अगर हम लोग रखते हैं एक एक बच्चे के लिए तो इसका कॉस्ट इम्प्लीकेशन पेरेंट के पॉकेट के ऊपर पड़ेगा। ये ठीक नहीं है, ऐसा हमारा कहना है। गवर्नमेंट के पास भी इतनी अरेंजमेंट नहीं है। इसके साथ साथ गवर्नमेंट ने बहुत सारी चीजें बोला है कि आ, हम लोग आपके यहाँ आपके पास डॉक्टर होना चाहिए, यानी आपका फिजिकल फिटनेस होना चाहिए, मेंटल फिटनेस होना चाहिए, हेल्थ फिटनेस होना चाहिए, साइकोलॉजिस्ट होना चाहिए। ये सब चीजें करना हमारा काम नहीं है। हमारा काम है बेसिक टीचिंग करना और उन बच्चों को तैयार करना एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए। हम उसके लिए तैयार हैं।
सरकार को इस पर पुनर्विचार करना चाहिए। पत्र परिषद में श्याम शेंद्रे और डॉक्टर मनोज मेटवानी उपस्थित थे। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।